हलो, हलो, कोई मुझे सुन सकता है, प्लीज, प्लीज सुनिए प्लीज, प्लीज, सुनिए नमस्कार, मैं हूँ प्रदीफ आजाद और आप देख रहे हैं डायल हंडर आज हम आपको दिखाएंगे चर्म की वो तस्विरें जिने जानना आपके लिए चरूरी है क्योंकि हमें रहना होगा इनसे साथान ये गुना के वो मामले हैं जो हमें सोचने पर मजबूर करते हैं और अपने पीछे कई सवाल भी छोड़ जाते हैं तो आई शुरू करते हैं डायल हंडर हलो, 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 कोई मुझे सुन सकता है, प्लीज, प्लीज सुनिए इस यार गांडरोनु में 104 जानते हैं डायलंडर्ण में आज बाज सबसे पहले इक उस वारताद की जो कैमरे में कैद भी होगे गुनाँ को अंजाम देने वालों के चेहरे भी कैद होगे और एक शक्स का यहां कतल कर दिया गया गुना को अंजाम देने वालों का यहां मक्सद था बैंक में लूट की वारदात को अंजाम देने का लेकिन जब एक बैंक कर्मी ने वारदात को टालने की कोशिश की तो फिर उसे अपनी चान भी कमा देनी पढ़े बेरहमी से परतमाशों ने चाकों से बेंग की अशिस्टेंट मैनेजर को कोद डाला और फिर फरार हो गए चलिए वार्थात की पूरी तस्वीर बताते हैं आपको महवासे दोसा जिले का मंडावर कस्पा जहां गुरुवार को संसनी फैल गई सुबह के वक्त ही पूरी कस्पे में एक वार्थात की चर्चा चोरूं पर थी और जिसे भी वार्थात के बारे में पता लगा वो घटना इस्थल की और तोड पड़ा अब जरा इस तस्वीर को देखिए ये हैं मंडावर कस्पे का बैंक कॉप बड़ोदा जहां दो बादमाशों ने बैंक रूट की साजिश रची वो यहां पहुँचे और रात करीब बारा बज़े का वक्त था जब यहां ये दो बादमाश इस खिड़के को तोडने में जुड़े थे लेकिन बादमाशों के इस बात की खबर नहीं थी कि इस बैंक के पीछे मौजोद कमरे में बैंक कर्मी भी सो रहा है और जब ये शातिर बैंक की इस खिड़के को तोडने में लगे थे उसी दोरा बैंक की असिस्टन मैनेजर राम सिंग यादाओ की निन टूट गई बैंक में किसी वारतात के संधे में वो बाहर निकल आए और जब सामने देखा तो नजर आई ये दो बादमाश आखिर पूरा मंजर भाप कर बादमाश बैंक कर्मी पर तोट पड़े और उसे चाकों से कोट डाला जसके बाद उसकी मौके पर ही मौत हो गई अलाकि मामने की जांच में जोकी तुलिस का कहना है कि बादमाशों ने बैंक की सेफ तोड़ने की भी कोशिश की लेकिन वो इसमें काम्याब नहीं होबाएं इसी रात्री को मंडावर कस्पे में बड़ बैंक और बड़ोदा में अग्यात हमलावारं रुपारा साहिक मैनेजर सिरी राम सिंग यादव का नरसन सत्या कर दी गई ततपस्चाथ वो बैंक में खिड़की तोड़कर गुसे हैं और सेफ तोड़ने का प्रियास किया जिसमें उनको सफलता नहीं मिली है और इस इतला मिलने पर तुरंत ही पुलिस पहुंची है और अनुसंदान पर आग्म किया है सिसी टीव फुटेज देखें उनके अनुसार दो अव्युक्त नजर आ रहे हैं और इस गट्टा में संभवत है अभी तक कि अनुसंदान से दो अव्युक्त द्वारा कारित की गई है और जल्दी ही प्रियाश कर रहे हैं कि इसमें स्थानी हैं या बाहर के हैं सभी एंगल से अनुसंदान किया जा रहा है पुलिस अधिक्षक महुड़े भी आज मौके पर पढ़ा रहे हैं आनुसलनान जारी है अब बदमाशों को सेफ तोड़ने में काम्या भी नहीं मिली और इस वज़े से यहां रखी लाखों के नगदी लुटने से बच गई लेकिन बदमाशों के इस वारतात में एक बैंक कर्मी को अपनी चांड कमानी पड़ी हाला कि वारतात की खबर मिलने के बाद इलाके की पुलिस और आला अधिकारी भी मौके पर पहुँचे रहे कई इलाकों में नाकाबंदी भी कराई लेकिन परतमाशों का कोई सुराक नहीं मिला वार्दात की खबर मिलने के बाद विधाय किरोडी लाल मिना भी महा पहुँचे और घटना को लेकर नाराजगी चताई बैंक कर्मे की हत्या की सुवार्दा के बाद पुलिस ने एफसल क्रीम को भी मौके पर बुलाया और यहां से CCTV फोटेज भी कप्चे में लेकिन अभी तक चांज के नतीजे ढग के तीन पाद ही है फर्स्ट इंडिया के लिए महवा से विजा सिंग की रिपार्ट लोगों की सुरक्षा में तेनाद खाकी अकर कुना को इंचामते तो फिर असल मुझनों की फैरिस्त भी शर्मा जाती है और इस पार राजिस्थान के कोटा में एक पुलिस कर्मी ने फिर वर्ती पर दाग लगा डाला और इस पुलिस कर्मी ने वारतात भी कोई छोटी मुटी नहीं बलकि इस पर आरोप है कि उसने एक घर में चबरन दाखिल होकर वहां रहने वाली एक महिला को हवस का शिकार बना डाना इलाके के थाने में तैनाद पुलिस कर्मी भी इस वारतात के बाद आलादिकारियों के भी होशुड़ गया जब मामले की रिपोर्ट थाने में तर्च हुई तो आरोपी पुलिस कर्मी को भी हिरासत में ले दिया गया लेकिन वर्दी पर एक बढ़ाता जरूर दख गया कोटा के महवीर नगर इलाके में इस बार चो वारतात होई उसने खाकी को भी सकते में डाल दिया ये है कोटा के महवीर नगर इलाके का एक खार जहाँ पुलिस और एफेसर टीम एक वारतात को लेकर अपनी परताल में चुटी है और इस बार जिस वारतात को अंजाम दिया गया वो किसी बदमाश द्वारा नहीं बलकि बदमाशों पर नकेल कसने वाले एक पुलिस कर्मी नहीं दिया और कुना भी ऐसा संगीन यहाँ इलाके के ही एक पुलिस कॉंस्टिबल सुबाश शर्मा ने इस घर में चबरन दाखिल होकर इस महिला की जट से खिलवाड कर डाला सामने आया है कि आरोपी पुलिस कर्मी मॉबाइल चोरी के मामले में अपनी तफ्तिश के लिए पहले भी इस घर में आया था और अब फिर मौका लगने पर वो यहाँ आधम का पिडित महिला कहती है कि उसने पुलिस कॉंस्टेबल को बात में आने के लिए कहा था क्योंकि वो उस वक्त घर में अकेली थी लेकिन आरोपी कॉंस्टेबल जबरन उसके कमरे में दाखिल हो गया और महिला को आपनी हवस का शिकार बना डाना कि अप्रण नाम कर दो कि महाँ आपने के चला गया था मेरा रेप कर कि चला गया मेरा गेट कोई जरासा इन गेट कोल पानी की बोतल दी उसने पट कोल के और वो जा अंदर बंकर जा गेट लगा दिया पता चला है कि इस महिला के घर में कुछ छात्र भी रहते हैं और उनी छात्रों में से किसी एक का मोबाइल चोरी हो गया था जिसका मामला महवीर नगर पुलिस के पास था सामने आया है कि उसी मोबाइल चोरी की तफ्तीश के सिलसले में एक पुलिस कर्मी यहां पहुँचा था हाला कि महिला का कहना है कि उसने खुद के बचाओ के लिए काफी कोशिश हैं भी की और उसके साथ मार पीट भी हुई लेकिन शातिर वारदात को अंजाम देने से बास नहीं आया जब इस मामले की खाबर पुलिस को मिली तो इलाके के अधिकारी भी यहां पहुँचे एफेशल टीम भी यहां पहुँचे और वारदात इस्थलकी बारीकी से छान बेन की अलंकि इस मामले में पुलिस अधिकारीों का कहना है कि पूरे मामले की चांच की जा रही है वहीं आरोपी पुलिस कर्मी को खिरासत में ले लिया गया है लेकिन पुलिस ने यहां एक और खुलासा किया है कि पहले भी इस महिला की ओर से एक कोचिंग छात्र पर दुशकर्म का आरोप लगाया दया था लेकिन जांच के बाद उस मामले में एफार्ट लगाई जा चुकी है अंदर आ गया अंदर आके और इस प्रकार से उसने मेरे साथ लिप की प्रेडिकली इनका हो गया था और अभी हम वोका देख रहे और जो भी सो फड़ादर इन्विस्टिकेशन की जो उपसारिकता हैं कूरी होड़ी की होती सब चीज़े करते हैं राजस्थान में खाकी के दागदार होने की ये पहली वारतात नहीं और हाली में राजधानी में खाकी वालों ने महतमे पर ताग लगाया तो उसके बाद जैपुर में खाकी वाले ने अपनी पत्नी को मौत के घाट उता डला आखिर पशाताप होने के बाद उसने भी मौत को गले लगा लिया और अब कोटा की इस तस्वीर ने एक बार फिर आम लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर रख्षक ही जब भख्षक बन जाएगा तो फिर पबलिक की हिफाज़त कौन करेगा कोटा में एक बार फिर पुलिस की वर्दी दागदार हुई है अभी छे महीने पहले एक सब इंस्पेक्टर पर दुषकरम के प्रियास का मामला दर्ज हुआ था और अब एक बार फिर एक कॉंस्टेबल पर मैला ने दुषकरम करने का संगीन आरोप लगाया है हाला कि पुलिस ने आरोपी को हिरासत में जरूर ले लिया है लेकिन पुलिस पूरे मामले की गहनता से जांच मजूटी है अब देखने वाली बात होगी अपने ही मैक में के आरोपी को पुलिस कितने दिन में सलाकों के पीछे तक पहुचाती है और इस पूरे मामले को कितनी गंबीरता से लेती है कोटा से फर्स्ट इंडिया के लिए कैमरा परसन मुके शाकेवाल के साथ शाकिर अलीज वाके अगर एक पुलिस कर्मी ही दुश कर्मी बन कर वारतात को अंजाम दे तो फिर खाकी के पास भी कोई जवाब नहीं होता लेकिन सवाल ये कि जिसके कंदों पर लोगों की हिवाज़त का जिम्मा होता है वो खुद गुनेकार बन कर आखिर समाज को कौन सा चेहरा दिखाता है ये सोचना भी जरूरी है डैल हंडर में वक्त होके है एक छोटे से प्रिक का प्रिक के बाद आपको बताएंगे आरेज़ी के एक हवलतार का गुना जिसने अपनों का ही भरोसा तोड़ कर उन्हें लगा डाला लाखों का चुड़ा प्रिक के बाद हालो? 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 कोई मुझे सुन सकता है? प्रिज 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 थी एस्टोरों ने व्कॉचा तो चाना है चाना है यांटे हो स्राना दो